एकदम खिला खिला और खुशबूदार मटर और पनीर का पुलाव खाना तो सब पसंद करते हैं।
ऐसा
खुशबूदार और टेस्टी मटर पुलाव बनाना तो बहुत ही आसान है। तो आज मैं आपको ऐसे ही मटर पुलाव की मज़ेदार recipe बनाकर दिखाने वाली हूँ। मगर ये वीडियो शुरू करने से पहले आई होप आपको मेरी recipe पसंद आई होगी तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमें मोटिवेट करें। मटर पुलाव बनाने के लिए मैंने यहाँ एक कप बासमती चावल लिया है। इसी बासमती चावल को पानी डालकर अच्छे से दो बार धो कर लेंगे। अब यहाँ चावल के अंदर का सारा पानी निकाल देंगे और उसके बाद अच्छा पानी डालकर इसे 10 या 15 मिनट तक भिगोएँगे। चावल को 15 मिनट तक भिगोने के बाद गैस पे कुकर रख के उसमें दो टेबलस्पून oil डालेंगे। Oil गर्म होने के बाद एक टीस्पून जीरा डालेंगे और इसे अच्छे से तड़कने देंगे। यहाँ मैंने खड़े मसाले में दालचीनी के दो टुकड़े, दो तेज पत्ते, एक Chakrafu, एक बड़ी इलायची, एक जावित्री, चार लौंग लिया है। अब यहाँ सारे खड़े मसाले को oil में डालकर गैस के मीडियम फ्लेम पे थोड़ा हल्का सा भून लेंगे। यहाँ सारे मसाले हल्के से भून गए हैं। अब हम डालेंगे पाँच लंबाई में कटे हुए हरी मिर्च। आप चाहे तो हरी मिर्च के छोटे छोटे टुकड़े करके भी डाल सकते हैं, मगर मैंने यहाँ लंबाई में कट कर लिया है। यहाँ हरी मिर्च अच्छी सी भुन गई है। अब हम डालेंगे छह से सात करी पत्ते। करी पत्ते भी हल्के से भूनने तक इसे ऐसे ही चलाते रहना है। आप चाहे तो करी पत्ते को स्किप भी कर सकते हैं। अब इसके बाद डालेंगे लंबाई में कटा हुआ एक प्याज। प्याज को भी हल्का सा भूनने तक इसे ऐसे चलाते रहना है। यहाँ प्याज भी हल्का सा भुन गया है। अब हम डालेंगे एक कप हरे फ्रेश मटर। मैंने यहाँ एकदम फ्रेश हरे मटर लिया है। आप चाहे तो फ्रोजन के भी मटर यूज़ कर सकते हैं। मटर को भी हल्का सा भूनने तक इसे ऐसे ही चलाते रहना है। मटर को ज़्यादा पकाना नहीं है, बस वो थोड़े से सॉफ्ट होने तक ये इसे ऐसे भूनना है। अब हम यहाँ डालेंगे 50 ग्राम Paneer. अब Paneer को भी इसे ऐसे अच्छे से मिक्स करके इसे थोड़ा सा हल्का सा भून देंगे। आप चाहे तो Paneer को स्किप भी कर सकते हैं, मगर मुझे मटर पुलाव में Paneer खाना बहुत पसंद आता है, इसलिए मैं यहाँ Paneer डाल रही हूँ। अब हम यहाँ डालेंगे 15 मिनट तक भिगोए हुए एक कप बासमती चावल। पहले से भिगोए हुए चावल पुलाव में डालने से हमारा पुलाव फूलकर खिला खिला बनता है। आप चाहे तो बिना भिगोए हुए चावल भी पुलाव के लिए ले सकते हैं। यहाँ हमने पहले से भिगोए हुए चावल लिए हैं, इसलिए यहाँ इसको ज़्यादा पकाना नहीं होगा। अब हम यहाँ डालेंगे कटा हुआ हरा धनिया और स्वाद के अनुसार नमक। अब इसे भी अच्छे से मिक्स करके लेना है। इस बात को ध्यान रखना है कि यहाँ हमने चावल को पहले से ही भिगो कर लिया है, साथ ही हम पुलाव को कुकर में बना रहे हैं। तो यहाँ कुकर की पहली विसल पूरी होने देंगे और दूसरी एकदम लो फ्लेम पे थोड़ी सी भाप देकर गैस को ऑफ कर देंगे। अब हम यहाँ डालेंगे एक कप चावल के लिए सिर्फ डेढ़ कप पानी। मटर पुलाव के चावल के दाने एकदम खिले खिले और सॉफ्ट बनाने के लिए यही असली ट्रिक यही है कि चावल को पहले से ही पंद्रह मिनट तक भिगो कर लेना है और एक कप चावल के लिए सिर्फ़ डेढ़ कप पानी डालना है।
चावल अब हम
हम यहाँ कुकर का ढक्कन लगाएँगे और गैस को ऑन करके कुकर को गैस पे रख देंगे। यहाँ कुकर के हाई फ्लेम पे सिर्फ़ एक ही विसल होने देना है और दूसरी लो फ्लेम पे सिर्फ़ थोड़ी सी भाप जमकर पुलाव को बनाना है। उसके बाद कुकर की सारी भाप निकल जाने के बाद कुकर का ढक्कन निकालेंगे। यहाँ हमारा मटर पुलाव अच्छा सा पक गया है और इसके दाने एकदम फूल कर खिले खिले बन गए हैं।
पुलाव
पुलाव के चावल के दाने एक दूसरे से अलग बनकर एकदम खिले खिले बने हैं और ये सॉफ्ट भी बने हैं।
यहाँ
मटर के पुलाव के चावल के दाने एकदम खिले खिले भी बने हैं और अच्छे से फूल भी गए हैं और हमारा ये पुलाव बहुत खुशबूदार भी बना है।
इसी
इस ट्रिक के साथ आप भी मटर पुलाव बनाएँगे तो आपके भी चावल के दाने एकदम ऐसे ही फूले फूले और खिले खिले बन जाएँगे।
अब हम
हम इस पुलाव को गर्मा गर्म सर्व करने के लिए चलते हैं।
यहाँ हमारा
मटर पुलाव रेस्टोरेंट के पुलाव से भी ज़्यादा खिला खिला खुशबूदार और टेस्टी बना है। घर के बच्चे ऐसा मटर पुलाव खाना बहुत ही पसंद करते हैं। उन्हें ऐसा मटर पुलाव बनाकर आप दे सकते हैं।
घर में
ऐसा मटर पुलाव बनाकर इसके साथ आलू की सब्ज़ी, पनीर की सब्ज़ी, बैगन की सब्ज़ी या मिक्स वेज की सब्ज़ी या प्लेन दाल के साथ भी इसे खा सकते हैं। तो दोस्तों, आज की मेरी ये मटर पुलाव की मज़ेदार recipe आपको पसंद आई होगी तो आप भी इसे घर में ज़रूर ट्राई करके देखना, खाने में बहुत ही टेस्टी और खुशबूदार बनता है, इसलिए आप भी घर में इसे ज़रूर ट्राई करके देखना।
क्योंकि ये